जंगल में रानो चिड़िया अपनी नन्ही बेटी गुड़िया के साथ एक छोटे से घर में रहती थी।
मम्मा, अब्बू कब घर वापस आएंगे? इतने दिन हो गए मैंने अब्बू को नहीं देखा, अब्बू कहाँ चले गए हैं?
अरे बेटा, तुम्हारे अब्बू यहाँ पर नहीं हैं, वो दूसरे जंगल में हैं, काम करने के लिए गए हैं ना।
मैं क्या करूँ, काम करने के लिए गए हैं, वो यहाँ पर भी काम कर सकते हैं। सब परिंदे अपने अब्बू के साथ बाहर घूमने फिरने के लिए जाते हैं और मेरे अब्बू घर में रहते ही नहीं। मैं अपने अब्बू के साथ कैसे घूमने जाऊंगी फिर?
हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कहती हो बेटा, तुम फिक्र ना करो, मैं तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊंगी। दूसरी तरफ चील, जो बेचारी बहुत ज़्यादा बुरी हालत में थी, अपने अंडों के पास बैठी हुई थी। अगर मैं मर गई तो मेरे अंडों का क्या होगा? कौन पालेगा इन्हें? मेरे बच्चे माँ के बगैर कैसे रह पाएंगे? चील बेचारी बहुत ज़्यादा परेशान थी। थोड़ी ही देर में वहाँ से एक कबूतर गुजरता है। कबूतर भाई, ये दोनों मेरे अंडे हैं, इन्हें अपने साथ ले जाओ और जब अंडों से बच्चे निकल आएं तो उनको खूब अच्छे तरीके से पाल लेना।
अरे चील, तुम अपने अंडों को खुद ही पालो, मैं तुम्हारे अंडों को नहीं पाल सकता, मुझे माफ़ करना बस।
मेरी सेहत ठीक नहीं है, मुझे लगता है मैं कुछ ही देर में मर जाऊंगी। उससे पहले चाहती हूँ मेरे बच्चे सही हाथों में पहुँच जाएं, ताकि वो जब बड़े हों तो उन्हें माँ की कमी महसूस ना हो बस।
अच्छा, तो तुम ऐसा करो, जंगल में रानो चिड़िया के पास ले जाओ, वो बहुत ज़्यादा अच्छी है, वो जंगल के सब परिंदों का ख्याल रखती है, तो तुम्हारे अंडों का ख्याल तो रख ही लेगी ना।
अगर उसने मना कर दिया तो क्या होगा फिर?
पहले ही बुरा सोचना बंद करो और जाओ उस चिड़िया के पास, वो चिड़िया तुम्हारी ज़रूर मदद करेगी, वो दिल की बहुत ज़्यादा अच्छी है।
चील अपने अंडों को लेकर रानो चिड़िया के घर की तरफ रवाना हो जाती है। रानो, दरवाज़ा खोलो एक बार, मेरी बात सुनना। अरे गुड़िया बेटी, ये कौन मुझे आवाज़ दे रहा है? मैं अभी बाहर देख कर आती हूँ, तुम चुपचाप यहाँ पर बैठी रहो।
नहीं मम्मा रुको, मुझे ये चील की आवाज़ लग रही है, एक बार मैं खिड़की से देख लूँ कौन है बाहर।
गुड़िया जैसे ही खिड़की से देखती है तो बाहर चील बैठी हुई थी। गुड़िया बेचारी बहुत ज़्यादा डर जाती है।
मम्मा बाहर चील है, दरवाज़ा बिल्कुल भी मत खोलना, वो मुझे मार देगी, मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है चील से।
अरे बेटा, दरवाज़ा तो खोलना पड़ेगा। देखो चील कितनी बड़ी है, हमारे घर आई है और उसकी आवाज़ देखो कितनी नरम है।
रानो, दरवाज़ा खोल दो, देर मत करो, इससे पहले कि मैं मर जाऊं।
रानो चिड़िया जल्दी से दरवाज़ा खोलती है तो बाहर चील अपने अंडों को लेकर खड़ी हुई थी। क्या काम है चील तुम्हें? तुम मेरे घर क्यों आई हो?
रानो, मेरी प्यारी बहन, इस जंगल में कोई भी ऐसा परिंदा नहीं है जो मेरे अंडों की परवरिश कर सके। तुम मेरे अंडों को पाल लेना मेरे मरने के बाद।
आपको क्या हो रहा है? आप ठीक तो है ना चील जी?
रानो, मेरी सांसें आहिस्ता आहिस्ता बंद हो रही हैं। बस अपने अंडों को तुम्हारे पास छोड़ने के लिए आई थी। मुझसे वादा करो ना कि तुम मेरे अंडों का ख्याल रखोगी।
रानो चिड़िया बगैर कुछ सोचे समझे चील के अंडे ले लेती है और चील जल्दी से वहां से चली जाती है। मम्मा, ये अंडे कहाँ से लेकर आ गई? उस चील के अंडे बिल्कुल भी मत लेना, अब उसके बच्चे निकलेंगे, वो मुझे खूब जोर जोर से मारेंगे ना।
नहीं बेटा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। उनकी परवरिश मैं करूंगी, वो बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे।
माँ, चील परिंदों को मारकर खा जाती है, वो भी ऐसे ही होंगे क्योंकि वो चील के बच्चे हैं। आप अभी और इसी वक्त इन्हें बाहर छोड़कर आए ना।
नहीं बेटा, मैंने चील से वादा किया है, मैं इन्हें बाहर बिल्कुल भी नहीं छोड़कर आऊँगी, बल्कि इनकी खूब अच्छे तरीके से परवरिश करने वाली हूँ मैं।
उधर चील अपनी सारी जायदाद रानो चिड़िया के नाम करवा देती है।
मेरे मरने के बाद ये सारी जायदाद रानो चिड़िया को दे देना और जो मेरे बच्चे हैं उन्हें भी थोड़ा-थोड़ा हिस्सा दे देना ना। आप देख लें, आपके बच्चे अभी अंडे से बाहर आए भी नहीं और रानो चिड़िया के नाम पूरी जायदाद मत कीजिए। अगर रानो चिड़िया ने उन्हें हिस्सा ना दिया तो आपके बच्चे बेघर हो जाएंगे। रानो चिड़िया को इस चीज़ के बारे में कुछ पता ही नहीं है। जब उस पर कोई मुश्किल वक्त आएगा तब आपने उसे बताना है कि उसकी कोई जायदाद भी है जो मैंने उसके नाम की हुई है।
इतना कहने के बाद चील वहीं पर दम तोड़ देती है। मम्मा, मुझे कुछ खाने के लिए दे दो, आप तो इन अंडों के वहम लगी हुई हैं।
हाँ हाँ, मैं तुम्हारे लिए खाना अभी लेकर आती हूँ। बेटा, तुम मुझसे वादा करो ये अंडे आज के बाद तुम्हारे बहन भाई होंगे।
मैं क्यों बनाऊं चील के बच्चों को अपने बहन भाई? मुझे चील के बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं है क्योंकि उन्होंने एक बार मुझे मारा था।
ये वो तो नहीं थे ना, सब लोग एक जैसे नहीं होते। तुम मुझसे अभी वादा करो, तुम मेरी बेटी हो, तुम्हें अच्छा होना चाहिए।
ठीक है माँ, लेकिन जब ये अंडे से बाहर निकलेंगे इन्हें पहले ही बता देना कि मुझसे कोई भी बदतमीजी मत करे, क्योंकि मैं इनसे बड़ी हूँ ना।
हाँ हाँ बिल्कुल बेटा, तुम्हें फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। रानो चिड़िया खुशी खुशी घर से बाहर खाना लेने के लिए चली जाती है और गुड़िया दोनों अंडों के पास खूब खुशी से बैठी हुई थी।
तुम दोनों अंडे से बाहर आओ, तुम्हारा नाम मैं रखूंगी क्योंकि तुम दोनों मेरे छोटे बहन भाई हो ना।
अरे गोरी बहन, आपकी दुकान पर तो खूब लजीज सामान मिलता है, कोई भी सब्जी खराब नहीं होती, जल्दी से मुझे दे देना। अरे शुक्रिया, कालू दिन रात मेहनत करता है, खूब मेहनत से उसे ये खाने को मिलता है बस। गोरी बहन, तुम्हें पता भी है मेरे घर दो चील के अंडे आए हैं, चील मुझे अपने अंडे खुद ही देकर गई है। रानो, चील के अंडों पर एतबार बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि चील बहुत ज़्यादा बुरी होती है, तुम्हारी वजह से हमारा पूरा जंगल खतरे में पड़ जाएगा। अरे अभी तो वो अंडे से बाहर निकले ही नहीं, जब वो बड़े होंगे उसके बाद खतरा होगा, उसके बाद मैं उन्हें इस जंगल से लेकर चली जाऊंगी ना। ठीक है, तुम जल्दी से अपना सामान लो और अपने घर जाओ, तुम्हारे बच्चों को भूख लग रही होगी ना। सारा सामान लेने के बाद रानो चिड़िया अपने घर वापस चली जाती है। घर जाकर रानो चिड़िया अपनी बेटी को खूब लजीज खाना बनाकर देती है। मेरी बेटी बहुत ज़्यादा समझदार है, अपनी मम्मा की कोई बात को नहीं टालती। मैंने कहा कि इन अंडों से दोस्ती कर लो, तो मेरी बेटी ने अंडों से दोस्ती भी कर ली है।
अरे मम्मा, बस आप ही हैं जिसकी मैं बात मानती हूँ और कोई भी मेरा दोस्त नहीं बनना चाहता। पता नहीं सब लोग मुझे नापसंद क्यों करते हैं।
अरे बेटा कुछ नहीं होता, जब तुम्हें खेलना हो, खाना हो, कुछ लेना हो, अपनी मम्मा को बताना। मैं तुम्हारी मम्मा होने के साथ साथ तुम्हारी बहुत ज़्यादा अच्छी दोस्त हूँ।
शुक्रिया मम्मा।
रात होते ही गुड़िया और रानो चिड़िया अंडों के पास बैठकर सो जाते हैं। अगली सुबह जब रानो चिड़िया उठती है तो अंडों के अंदर से दो खूबसूरत चील के नन्हे नन्हे बच्चे निकलते हैं।
मम्मा मम्मा।
अरे मेरे बच्चे, तुम लोग अंडे से बाहर आ गए, कितने दिन तुम्हारा इंतज़ार किया मैंने।
मम्मा, ये तो आपको मम्मा कह रहे हैं, आप इन्हें बता देना कि आप इनकी मम्मा नहीं हैं।
अरे बेटा ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना, अभी ये बहुत ज़्यादा छोटे हैं। छोटे बच्चों को बताया कि उनकी मम्मा इस दुनिया में नहीं है, वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे ना।
मम्मा क्या हुआ, क्या आप हमारी मम्मा नहीं हैं?
अरे गुड़िया, आप ही मजाक कर रही थी, मैं ही हूँ तुम्हारी मम्मा और वो तुम्हारी आप ही है।
मम्मा कुछ खाने के लिए दे दो ना, बहुत ज़्यादा भूख लग रही है हमें।
ये लो मेरे बच्चों, आज मैंने तुम्हारे लिए लजीज चावल बनाए हैं, खाकर बताओ ना कैसे लगे हैं तुम्हें।
दोनों बच्चे खूब मज़े से चावल खाते हैं और चावल बहुत ज़्यादा लजीज थे।
मम्मा, ये चावल तो बहुत ज़्यादा मज़े के हैं, अब तो हम रोज़ाना चावल ही खाया करेंगे। एक तो ये नरम गिज़ा है, ऊपर से हमें बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं ना।
रानो चिड़िया अपने तीनों बच्चों की देखभाल बहुत अच्छे तरीके से करती है।
अरे जल्दी से मेरी तरफ बॉल फेंको बबलू, जल्दी पकड़ो बंटी, बंटी भागो ना बॉल के पीछे। गुड़िया आप ही बॉल हमेशा बबलू के पास चली जाती है, मेरे पास आती ही नहीं, मैं कैसे मारूंगा बॉल को? तो फिर क्या हुआ, बॉल मेरी दोस्त बन गई है, तुम्हारे पास नहीं आ रही तो मेरा क्या कसूर है? तीनों बच्चे बहुत ज़्यादा खुश थे क्योंकि अब तो गुड़िया को भी खेलने के लिए भाई मिल गए थे।
बच्चों, बहुत देर हो गई है, खेल लिया बहुत ज़्यादा, अब आओ और आकर खाना खा लो।
माँ, अभी भूख नहीं लगी हुई, जब भूख लगेगी हम खुद ही आ जाएंगे ना।
मैं कुछ नहीं जानती, मेरी बात को टालो मत, अभी और इसी वक्त आओ। बेशक भूख नहीं लगी हुई, थोड़ा बहुत खा लो, उसके बाद दोबारा से खेल लेना ना। रानो चिड़िया अपने तीनों बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा खुश थी। एक दिन रानो चिड़िया अपने बच्चों को घर से बाहर ले जाती है।
मम्मा, आपने इतने दिनों बाद हमें जंगल क्यों दिखाया है? आप हमें पहले दिखाती ना, देखो जंगल कितना ज़्यादा खूबसूरत है।
अरे बेटा, दो दिन पहले ही अंडे से बाहर निकले हो, क्या अंडों को उठाकर बाहर लेकर आती?
अरे ये तो हमने सोचा ही नहीं, सॉरी मम्मा।
रानो चिड़िया अपने तीनों बच्चों को खूब लजीज आइसक्रीम खिलाती है। चलो बच्चों, आज मैं तुम्हें अपनी कहानी सुनाती हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छी है मेरी कहानी।
हाँ हाँ मम्मा, जल्दी से सुनाए ना, हमारे बाबा कहाँ हैं? आपने उनसे तो हमें कभी मिलवाया ही नहीं ना।
वो तो बाहर गए हुए हैं, पता नहीं अब तक वापस नहीं आए। मुझे लगता है काम करते हैं, लेकिन अब तक तो कोई पैसे भी नहीं भेजे उन्होंने।
तो मम्मा, अब हम अपने बाबा से कैसे मिलेंगे?
रानो चिड़िया बगैर कुछ बोले अपने तीनों बच्चों को घर वापस ले आती है।
गुड़िया आपी, क्या आपको नहीं पता हमारे बाबा कहाँ हैं? हमें अपने बाबा भी तो देखने हैं ना। हाँ, मैंने खुद आज तक नहीं देखे, मेरा भी बहुत ज़्यादा दिल करता है। जंगल के सब परिंदे अपने बाबा के साथ बाहर घूमने फिरने के लिए जाते हैं, बस मैं ही नहीं जाती।
उधर रानो चिड़िया बेचारी बहुत ज़्यादा रोने लग जाती है। मोंटू, आप मुझे छोड़कर कहाँ चले गए? आप काम के सिलसिले में गए थे, अब तक वापस नहीं आए, ऐसा क्या हो गया है?
काफी देर तक रानो चिड़िया बेचारी वहाँ पर उदास बैठी रहती है। दूसरी तरफ मोंटू अपनी नई पत्नी पिंकी चिड़िया के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहा था।
अरे पिंकी, जल्दी से तैयार हो जाओ, फिर हमें घूमने फिरने के लिए भी तो जाना है ना।
आ रही हूँ मोंटू जी, थोड़ी देर सब्र कर लें। ये नहीं कि बंदा तैयार हो रहा है, मैं एक लड़की हूँ और लड़की को तैयार होने में वक्त लगता है। आपने तो बस मुंह धोए और चल पड़े, मेरा थोड़ा सा ख्याल तो करें ना।
इतना ऊंचा कैसे बोल रही हो तुम मुझसे? मैं कितने प्यार से बात कर रहा हूँ, तुम मुझे आराम से भी तो कह सकती हो ना।
नहीं, शक्ल है तुम्हारी आराम वाली, कुछ भी नहीं है इस घर में तुम्हारा, पूरा घर मेरा है, ये सारी चीज़ें मेरी हैं। जिस चीज़ पर तुम ऐश करते हो, सोते हो, बैठते हो, खाते हो, उठते हो, सब चीज़ें मेरी हैं, मेरी।
तुम्हारी नज़र में मेरी कोई औकात नहीं है, मैं गरीब हूँ बस इसीलिए।
अगर अमीर होते ना तो अभी और इसी वक्त जहाँ तुम्हारी पहली बीवी रानो चिड़िया रहती है उसे घर से धक्के मारकर बाहर निकाल देते।
पर उसके साथ मुझे लगता है मेरी बेटी भी है, अगर मेरी बेटी ना होती तो मैं उसे पहले ही घर से बाहर निकाल देता।
कहाँ की बेटी? आज तक उसने तुम्हें देखा है क्या? तुम उसके पास जाते हो मिलने के लिए रोज रोज?
नहीं, जाता तो नहीं हूँ, लेकिन उसका बाप हूँ, बेटी को तो सहारा देना ही है ना मैंने।
अभी मैं अपना बंदा भेजूंगी और रानो चिड़िया को उसके घर से बाहर निकाल दूंगी और तुम मुझे साइन करके दोगे कागजात पर।
ठीक है, जैसा तुम चाहती हो वैसा ही करूँगा मैं।
मोंटू कागजात पर साइन कर देता है और पिंकी चिड़िया अपने बंदे को रानो चिड़िया के घर भेज देती है।
अबे ओ रानो, घर का दरवाज़ा खोल और अपना सारा सामान लेकर यहाँ से बाहर निकल जा तू।
रानो चिड़िया जैसे ही ये आवाज़ सुनती है वो जल्दी से घर से बाहर आ जाती है। क्या हो गया भाई साहब, आप मुझे घर से बाहर निकलने के लिए क्यों कह रहे हैं? ये घर मेरे पति का है।
तुम्हारे पति ने कहा है रानो चिड़िया को उसके घर से बाहर धक्के मार मार कर निकाल दो। धक्के तो मैं मार नहीं रहा, लेकिन तुम्हें मैं निकाल सकता हूँ घर से बाहर।
ऐसा हो ही नहीं सकता। मोंटू जी कहाँ हैं मुझे बताएं ना, मैंने उनसे मिलना है। कितना अरसा हो गया वो मेरे पास वापस नहीं आए, बाहर काम की तलाश में गए थे वो तो।
उनकी कोई पर्सनल इंफॉर्मेशन मैं आपको नहीं दे सकता हूँ। जितना मुझे हुक्म मिला है मैं बस उसे पूरा करने के लिए आया हूँ। आप मेरी चुपचाप बात मान लें, वरना धक्के मारकर निकालना मुझे आता है।
रानो चिड़िया बेचारी बहुत ज़्यादा उदास हो जाती है, घर के अंदर जाती है और अपना सारा सामान पैक करके अपने तीनों बच्चों को अपने साथ लेकर घर से बाहर आ जाती है।
मम्मा, अब हम कहाँ जाएंगे? हमारा एक ही घर था, वो भी हमसे छीन लिया गया है।
बेटा, फिक्र बिल्कुल भी मत करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारी माँ, तुम्हें फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
माँ, वो मोंटू चिड़ा कह रहे थे, ये कौन है मोंटू चिड़ा? हमें भी उनसे मिलवाए ना, मैं उनसे खुद ही बात कर लूँगा।
मोंटू चिड़ा गुड़िया के अब्बू थे, अब वो बहुत ज़्यादा बुरे हैं, उन्होंने हमें घर से बेघर कर दिया है।
माँ, फिक्र ना करें, अब्बू ने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया, उन्होंने मेरा ख्याल भी नहीं रखा, एक बार भी मुझसे मिले भी नहीं, मुझे बहुत ज़्यादा दुख होता है।
नहीं, दुख करने की कोई बात नहीं है, आज के बाद से तुम्हारी माँ भी मैं हूँ, तुम्हारा बाप भी मैं हूँ, तुम्हें जो भी चाहिए मुझे बताना, मैं तुम्हारे लिए हर मुश्किल का सामना करूँगी। रानो चिड़िया अपने तीनों बच्चों को लेकर आराम से बैठी हुई थी कि एक कबूतर रानो चिड़िया के पास आता है।
रानो चिड़िया, तुम्हारे नाम चील की बड़ी सारी कोठी है, तुम अभी मेरे साथ चलो, तुम्हारे नाम जो घर है तुम्हें वो दिखा देता हूँ मैं।
अरे भाई, क्या मजाक कर रहे हैं, पहले ही कितनी ज़्यादा परेशान हूँ मैं, हमारा घर हमारे हाथों से चला गया और आप कहते हैं कोठी हमारे नाम हो गई है।
मैंने कहा ना, जो चील इन अंडों को तुम्हारे पास देकर गई थी, जिन अंडों के ये बच्चे तुमने पाले हैं, उसी चील ने तुम्हारे नाम एक घर करवाया था। अब मेरे साथ चलो तुम।
क्या वो चील इस दुनिया में है अभी? पहले तो वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी ना।
नहीं है वो इस दुनिया में, वो तुम्हारे नाम अपना सब कुछ कर गई है और उसने मुझे बताया था जब चिड़िया पर मुश्किल वक्त आएगा तभी उसे उसकी मदद करनी है।
रानो चिड़िया अपने तीनों बच्चों को लेकर चील के बड़े से घर में चली जाती है।
माँ, कितना बड़ा सारा घर है ये, मुझे तो बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। वो तो छोटा सा घर था, चलो अब बड़ा सारा घर तो मिला ना हमें।
हाँ, चील का बहुत बहुत शुक्रिया, कितनी अच्छी है वो, आखिरी वक्त में मेरे बारे में सोच कर गई।
माँ, वो जो अंडों की बात हो रही थी, क्या हम उसी चील के बेटे हैं?
मैं कभी भी सच तुम लोगों से छुपाना नहीं चाहती थी, बस सच यही है कि तुम उसी चील के बेटे हो। तुम्हारी माँ बहुत ज़्यादा बीमार हो गई थी, इसीलिए वो इस दुनिया से चली गई और तुम्हारी परवरिश मेरे ज़िम्मे डाल गई थी वो।
हम तो चील के बच्चे हैं ना, आप हमें कैसे पाल सकती हैं? जंगल में चील कितनी बदनाम है, जंगल का कोई भी परिंदा चील को पसंद नहीं करता है।
बस तुम्हारी मम्मा से वादा कर लिया था ना, इसीलिए तुम्हें पालना पड़ा। अगर तुम्हें बुरा लगा है तो मुझे माफ़ करना, और वैसे भी ये घर तुम्हारा है, तुम लोग रहना चाहते हो तो रह लो, मैं अपनी बेटी को लेकर यहाँ से चली जाती हूँ।
हम आपको अभी और इसी वक्त इस घर से बाहर निकालते नहीं हैं। आप हमारी माँ हैं, हम आपको अपनी मम्मा मानते हैं। आप ऐसा कैसे कह सकती हैं? आप अगर चाहें तो हमें घर से बाहर निकाल देना।
अरे मेरे बच्चों, एक बार के लिए तुमने मुझे डरा दिया था। मुझे लगा कि मेरी परवरिश इतनी कमज़ोर है कि मेरे बच्चे अपनी माँ को घर से बाहर निकाल देंगे।
हम वो पहले चील के बच्चे हैं जिनकी परवरिश एक रानो चिड़िया ने की है। कितनी अच्छी माँ हैं आप, हमें बहुत ज़्यादा खुशी है, हमारी माँ आप हैं।
दूसरी तरफ मोंटू अपनी पत्नी पिंकी चिड़िया के साथ बैठा हुआ था। ओए मोंटू, ऐसे कैसे आराम से बैठा है? जाकर पूरे घर की सफाई कर।
मैं तुम्हारा पति हूँ, इस घर का मालिक हूँ। सफाई तुम नौकरों से करवाओ, मुझसे क्यों करवा रही हो?
जितनी तुम्हारी औकात है उतनी औकात में तुम्हें घर के अंदर रख रही हूँ। शुक्र मानो और जाकर पूरे घर की सफाई करो। अगर नहीं करनी तो वो रहा बाहर का रास्ता। अभी और इसी वक्त मेरे घर से बाहर दफा हो जाओ तुम।
कितनी बदतमीज हो तुम। मेरी पत्नी रानो चिड़िया कितनी अच्छी थी। मैंने पैसे के लालच में तुमसे शादी की। अब तक मैं घर वापस नहीं गया। वो बेचारी कितना रो रही होगी मेरे लिए। और
तुमने मेरे साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया है। एक और बात सुनो, तुम्हारी पत्नी को घर से बेघर कर दिया गया है। सारा घर अब मेरे नाम हो गया है। साइन भी तो तुमने खुद ही किए थे ना?
तुमने मेरा घर अपने नाम क्यों किया है? एक छोटा सा हिस्सा मेरे नाम था, उस पर भी तुम्हारी गंदी नीयत गिरी हुई थी और तुमने मेरा घर भी अपने नाम कर लिया है।
निकलो निकलो, चलो मेरे घर से बाहर निकलो। तुम तो यहाँ नौकर का काम करने के लायक नहीं हो। अभी और इसी वक्त यहाँ से दफा हो जाओ तुम। मोंटू बेचारा घर से बेघर हो जाता है और सारे जंगल में नौकरी की तलाश के लिए घूमने लग जाता है।
कहाँ जाऊँ मैं, किससे मदद मांगूं? ना रानो का पता कहाँ चली गई, और नौकरी नहीं की तो खाना कैसे खाऊंगा? एक ही घर मेरे नाम था, वो भी उस चुड़ैल ने अपने नाम करवा लिया है।
आखिरकार मोंटू बड़ी सी कोठी के पास आ जाता है।
इतना बड़ा घर, ये तो बहुत ज़्यादा अमीर लोगों का लग रहा है। इनसे जाके मदद मांगूंगा तो मुझे नौकरी दे ही देंगे। मैं तो पहले ही बहुत ज़्यादा गरीब हो चुका हूँ।
मोंटू जैसे ही दरवाज़ा खटखटाता है तो रानो चिड़िया दरवाज़ा खोलती है।
रानो, तुम तुम यहाँ पर क्या कर रही हो?
ये सवाल तो मुझे तुमसे पूछना चाहिए, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो?
मुझे माफ़ कर दो रानो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैं तुम्हें छोड़कर गया और मेरी ज़िंदगी सारी अजाब बन गई है। उस पिंकी चिड़िया ने सब कुछ ले लिया है मेरा, मेरा सारा घर, सारी ज़मीन, सब कुछ अपने नाम करवा लिया है।
तो अब क्यों आए हो यहाँ पर? चले जाओ ना यहाँ से, जैसे पहले हमारे पास नहीं थे, अभी भी यहाँ से जाओ ना।
माफ़ कर दो रानो, एक बार माफ़ कर दो, मुझे अपनी गलती की सज़ा मिल गई है। देखो मैं कैसे दर बदर हो गया हूँ।
माफ़ी तो तुम्हें अब मिलने से रही, तुम यहाँ से चले जाओ चुपचाप, बस मेरी नज़रों के सामने बिल्कुल भी मत आना।
कुछ खाना ही दे दो रानो, बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई है। पिंकी चिड़िया सारे घर का काम करवाती थी और कुछ खाने को नहीं देती थी। मैंने पैसे के लालच में उससे शादी की और पैसा उसने सारा मेरा ही ले लिया। अब मैं क्या करूँगा?
मैं भी कुछ नहीं कर सकती, तुम्हें रोटी दे सकती हूँ, खाओ और चुपचाप यहाँ से चले जाओ, इससे पहले मेरे बच्चे तुम्हें देखें और तुम्हारे बारे में सवाल करना शुरू कर दें।
मैंने सुना है मेरी बेटी भी है, मुझे मेरी बेटी ही दिखा दो, अपनी बेटी से मिलकर खुश हो जाऊंगा मैं।
कोई नहीं है यहाँ पर, तुम चुपचाप यहाँ से चले जाओ और आइंदा यहाँ पर आने की कोशिश बिल्कुल भी मत करना।
नहीं आऊँगा, तुम एक बार ये कह दो कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया।
अच्छा कह देती हूँ मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, जो तुम्हारी सज़ा है अब तुम्हें वो मिलेगी, तुम यहाँ से चुपचाप चले जाओ। मोंटू बेचारा एक गुफा के अंदर रहने लग जाता है। उस दिन के बाद से मोंटू अपनी सारी सज़ा भुगतने लग जाता है।
गुड़िया अपनी मम्मा के साथ एक छोटे से घर में रहा करती थी। गुड़िया बेटा खाना खा लो, कितना टाइम हो गया है, आपको पता तो है कि मैं तुम्हारे साथ ही खाना खाती हूँ, तो खा लो ना मेरे साथ खाना। मम्मा मम्मा आज तो चिंकू की बर्थडे है, तो मैं तो उसके बर्थडे पर जाकर खाऊंगी ना, अगर मैं यहाँ पर खा लूँगी तो वहाँ जाके मैं क्या खाऊंगी। ओ तो ये बात है, तो इसका मतलब आप मेरे साथ खाना नहीं खाओगी। मम्मा मैं क्या करूँ, मैं चिंकू की बर्थडे का खाना खाऊंगी ना। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। और मम्मा उनके लिए गिफ्ट भी लेकर जाना होगा, क्योंकि चिंकू की बर्थडे पर सब उसको गिफ्ट देते हैं, बस मैं ही रह जाती हूँ। बेटा मैं तो खुद चाहती हूँ कि तुम गिफ्ट लेकर जाओ, लेकिन तुम तो जानती हो ना हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं, मैं गिफ्ट नहीं लेके दे सकती तुम्हें। कोई बात नहीं मम्मा, मैं ऐसे ही चली जाती हूँ। फिर गुड़िया चिंकू के बर्थडे पर जाने के लिए घर से निकलती है। जब वो चिंकू के घर पर पहुंचती है तो उसकी मम्मा गोरी और उसके पापा कालू पहले से ही दरवाजे के पास बैठे होते हैं। हाँ भाई, किधर जा रही हो तुम? मैं तो चिंकू के बर्थडे पर आई हूँ ना आंटी। ओ अच्छा, तुम चिंकू की बर्थडे पार्टी पर आई हो, ठीक ठीक। गिफ्ट कहाँ है, गिफ्ट भी लेकर आई हो क्या तुम? नहीं आंटी, मैं गिफ्ट नहीं ला पाई क्योंकि मेरी मम्मा के पास पैसे नहीं थे। तो हम क्या करें, तुम्हारी मम्मा के पास पैसे नहीं थे तो?
भाई देखो एक बात है, जो भी मेरे बेटे चिंकू की बर्थडे पर आता है ना वो गिफ्ट लेकर आता है, और तुम नहीं लेकर आई तो तुम कैसे आ सकती हो बर्थडे में? तुम्हें खुद शर्म नहीं आ रही है क्या? आंटी मैं तो गिफ्ट लेकर आना चाहती थी, लेकिन मैं क्या करूं? बेटा
तुम मेरी बात गौर से सुनो, हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम्हारे पास पैसे थे या नहीं, लेकिन अगर तुम हमारी बेटे की बर्थडे पार्टी पर आना चाहती हो तो गिफ्ट लेकर ही आना, वरना चली जाओ यहाँ से। हमें और बच्चों की कमी नहीं है, जाओ यहाँ से।
आंटी ठीक है। फिर चिंकी वापस अपने घर आ जाती है। क्या हुआ बेटा, तुम इतनी जल्दी वापस क्यों आ गई? अभी बर्थडे पार्टी शुरू नहीं हुई क्या? नहीं नहीं मम्मा, बर्थडे पार्टी अभी शुरू तो हो गई है, लेकिन गौरी आंटी ने मुझे अंदर जाने ही नहीं दिया। वो कह रही थी कि अगर तुम्हारे पास गिफ्ट नहीं है तो तुम अंदर नहीं जा सकती। ओ कोई बात नहीं मेरी बेटी, कोई बात नहीं, कल तुम्हारी बर्थडे है ना, हम बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करेंगे तुम्हारी बर्थडे। मम्मा क्या कर लेंगी आप, आपके पास गिफ्ट के तो पैसे थे नहीं, आप मेरे लिए केक कहाँ से लेकर आएंगी? बेटा मैं तुम्हारे लिए इधर ही खिचड़ी का हलवा बना दूंगी ना, तुम वो खा लेना, वो बहुत मज़े का होता है। मम्मा आप हर बार ही यही करती हैं। मम्मा मेरी भी ख्वाहिश है कि मैं बड़ी सारी पार्टी ऑर्गेनाइज़ करूं जिसमें काफ़ी सारे परिंदे आएं और वो मुझे विशेस दें, लेकिन ऐसा कभी हो ही नहीं सकता क्योंकि हम तो गरीब हैं ना, आपके पास तो केक तक के भी पैसे नहीं हैं। बेटा मैं कोशिश करती हूँ, तुम तो जानती हो ना तुम्हारे बाबा इस दुनिया में नहीं हैं, अगर वो होते तो तुम्हारे भी कालू के बेटे की तरह ही बर्थडे मनाई जाती ना। गुड़िया उदास होकर घर से बाहर चली जाती है और जाकर झूले पर बैठ जाती है। दूसरी तरफ गौरी के बेटे चिंकू की बर्थडे बहुत अच्छे से मनाई जाती है। जो जो केक लेकर आए थे सिर्फ उन्हें ही बर्थडे पार्टी पर इनवाइट किया गया था और बहुत अच्छे से डेकोर किया गया था। सब बहुत ज़्यादा खुश थे, लेकिन उन्होंने चिंकी को तो बुलाया ही नहीं था। शाम को चिंकी वापस अपने घर आ जाती है। बेटा मैं पैसों का इंतज़ाम कर लूँगी, मैं कल तुम्हारी बर्थडे बहुत अच्छे से मनाऊंगी। मम्मा आप फिक्र नहीं करें, मुझे अब बर्थडे का कोई लेना देना नहीं है। आपके पास जितने पैसे हो ना, बस आप उनसे ही खिचड़ी बना दीजिएगा, मुझे नहीं ज़रूरत केक की। बेटा तुम कितनी अच्छी हो, लेकिन मेरी भी ख्वाहिश है कि मेरी बेटी की बर्थडे बहुत अच्छे से मने।
अगला दिन शुरू हो जाता है। आज तो गुड़िया के बर्थडे का दिन था। गुड़िया मेरी प्यारी सी बेटी, जल्दी से उठ जाओ, आज तुम्हारी बर्थडे है ना? हाँ हाँ मम्मा, आज तो मेरी बर्थडे है। हैप्पी बर्थडे मेरी प्यारी सी गुड़िया। और जाओ देखो मैं तुम्हारे लिए काफ़ी सारी चॉकलेट लेकर आई हूँ, तुम जाकर सब परिंदों के घरों में दे आओ। ठीक है मम्मा, मैं अभी जाकर दे आती हूँ। फिर गुड़िया जाती है और बारी बारी सब परिंदों को चॉकलेट बांट आती है। आखिर में वो गौरी के घर पर जाती है। आंटी देखिए मैं आपके लिए भी चॉकलेट लेकर आई हूँ, आज मेरी बर्थडे है ना इसलिए। अच्छा तुम्हारी बर्थडे है तो हम क्या करें, तुम लोगों के पास इतने पैसे तो हैं नहीं कि केक मंगवा सको, और आ गई हो हमें दो रुपए की चॉकलेट देने। इससे हमारा क्या होगा? तुम्हें पता है ना हमारे घर में तीन चार लोग रहते हैं और तुम ले आई हो एक ही चॉकलेट देने। आ, आंटी मेरी मम्मा के पास इतने ही पैसे थे इसलिए मैं इतने के ही लेकर आ सकती थी। जो भी है, हमें नहीं चाहिए तुम्हारी ये दो रुपए वाली चॉकलेट। अपनी चॉकलेट उठाओ और मेरे घर से निकल जाओ, वापस अपनी माँ को दे देना, मेरे पास ऐसी गंदी चीज़ें लेकर मत आया करो। फिर गुड़िया उदास हो जाती है और झूले पे जाके बैठ जाती है। वहाँ पर वो सोचती है, काश मेरे बाबा भी जिंदा होते। अगर वो जिंदा होते ना, मुझे गौरी आंटी के इस तरह धक्के नहीं खाने पड़ते और हम भी अमीर होते, फिर मम्मा को भी इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती थी। बाबा आप हमें इतनी जल्दी छोड़ के क्यों चले गए, मुझे आपकी बहुत याद आती है। जब गुड़िया ऐसे बातें कर रही थी, वहाँ पर एक प्यारा सा लड़का चिड़िया आके बैठ जाता है।
क्या हुआ बेटा, तुम क्यों टेंशन में हो, मुझे बताओ क्या हुआ है?
अंकल आज मेरी बर्थडे थी और मैं गौरी आंटी को चॉकलेट देने गई तो उन्होंने नहीं ली। वो कहती तुम लोग गरीब हो और ये चॉकलेट गंदे मटेरियल की बनी हुई है।
ओ कोई बात नहीं बेटा, चलो आज तुम्हारी बर्थडे है तो मैं तुम्हें आ, राजा का महल घुमा के लाता हूँ, क्या तुम जाओगी मेरे साथ?
हाँ हाँ अंकल मैं जाऊंगी, मुझे भी बादशाह का महल देखने का बहुत शौक है और मैंने सुना है तोते राजा बहुत अच्छे हैं, वो सबसे बहुत प्यार से बात करते हैं।
हाँ हाँ बात तो सही है, चलो मैं तुम्हें पूरा महल घुमा के लाता हूँ।
फिर वो अंकल चिड़ा गुड़िया को लेकर महल चला जाता है।
बादशाह सलामत, देखें ये प्यारी सी गुड़िया है और इसे आपसे मिलने का बहुत ज़्यादा शौक था। ओह मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई, अब तुम मिल रही हो ना मुझसे।
गुड़िया कुछ भी नहीं बोलती क्योंकि गुड़िया तो पहली दफ़ा महल में आई थी, इसलिए वो डर रही थी।
बेटा आप डरो नहीं, पूरा महल घूम लो, मैं कुछ भी नहीं कहूँगा।
फिर गुड़िया अंकल के साथ मिलकर पूरा महल घूमती है और वापसी पर आते हुए बहुत सारे गिफ्ट भी लेकर घर आ जाती है। जब रानो गुड़िया के पास इतने ज़्यादा गिफ्ट देखती है तो वो उससे पूछती है, बेटा ये तुम्हारे पास इतने सारे गिफ्ट कहाँ से आए हैं? कहीं तुमने चोरी तो नहीं की ना? नहीं मम्मा, मैं चोरी क्यों करूँगी, ये तो मेरे दोस्त अंकल ने दिलवाए हैं, वो मेरे साथ बहुत अच्छे हैं और वो मुझे महल भी घुमा के लाए हैं। कौन से अंकल हैं बेटा? मैंने तुम्हें कहा था जब भी कोई नया दोस्त बनाओ तो मुझे ज़रूर बताना। जल्दी से बताओ कौन से अंकल हैं वो, मुझे भी मिलवाओ ना उनसे। ठीक है मम्मा, मैं कल ले आऊँगी उन्हें आपके पास, आप भी मिल लेना उनसे। और ये गिफ्ट तो उन्होंने मेरी बर्थडे का तोहफा दिया है ना मुझे। ठीक है बेटा, कल लाजमी ले आना अपने अंकल को, मैं भी देखूंगी वो क्या चीज़ है। अगले दिन गुड़िया वापस से अंकल चिड़े का इंतज़ार करना शुरू हो जाती है और कुछ टाइम बाद वो वहाँ पर आ भी जाते हैं। अंकल अंकल मेरी मम्मा आपसे मिलना चाहती हैं, क्या आप मेरे घर चलेंगे मेरे साथ?
हाँ हाँ बेटा, मैं चल लूँगा, कोई बड़ी टेंशन की बात नहीं है।
फिर गुड़िया अपने अंकल को लेकर जब घर जाती है, जब रानो देखती है कि अंकल तो रानो के हस्बैंड हैं, वो हैरान हो जाती है। मम्मा मम्मा ये है मेरे अंकल दोस्त।
रानो रानो तुम जिंदा हो?
हाँ हाँ मैं जिंदा हूँ, क्या आप भी जिंदा हैं? मुझे लगा था आप उस सैलाबी बारिश में मर गए हैं।
नहीं नहीं, मैं बच गया था और राजा जी ने मुझे अपने महल में जॉब पर रख लिया था। जब मैं वापस आया तो तुम और मेरा अंडा वहाँ पर नहीं था, इसलिए मुझे लगा कि शायद तुम दोनों मर गए हो।
नहीं, हम वो घर छोड़कर चले गए थे क्योंकि वो पानी में बह गया था।
क्या ये सच में मेरी बेटी है?
हाँ हाँ, ये आपकी ही बेटी है जो संडे से निकली थी।
हाँ, कितनी बड़ी हो गई है ये।
क्या बातें कर रहे हो आप दोनों, मुझे भी तो बताओ। बेटा ये अंकल तुम्हारे बाबा हैं। क्या सच में ये मेरे बाबा हैं? अब मेरे बाबा भी हैं और अब हम भी अमीर हो गए हैं मम्मा, क्योंकि इनके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं।
हाँ हाँ, मैं बादशाह के महल में जो जॉब करता हूँ, अब मेरे पास पैसों की कमी नहीं है।
फिर सब मिलकर बादशाह के महल में रहना शुरू हो जाते हैं।